नमस्कार किसान भाइयों, Kisan Village यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको सब्जियों की फसल की बहुत अच्छी जानकारी देने वाले हैं। अगर आप भी गोभी वर्गीय फसलों जैसे गोभी, पत्ता गोभी, ब्रोकली की खेती करते हैं तो यह वीडियो आप पूरा देखिए। इसमें मैं आपको गोभी वर्गीय फसलों में लगने वाले ऐसे कीट की जानकारी देने वाला हूं जिसका नियंत्रण हम समय पर नहीं करेंगे तो यह कीट हमारी फसल को 50 प्रतिशत से अधिक तक नुकसान पहुंचा सकता है। इस कीट को डायमंड बैक मोथ या कैटरपिलर के नाम से जाना जाता है। यह कीट दिन के समय के मुकाबले में रात के समय अधिक नुकसान फसल को पहुंचाता है। इसकी सभी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी, जिसे देख कर के आप आसानी से इस कीट का नियंत्रण गोभी, पत्ता गोभी की फसल में कर सकते हैं। यह कीट जब अधिक मात्रा में होता है तब पूरी फसल को खा करके यह नुकसान पहुंचा सकता है। यह पौधे की पत्तियों के नीचे जाकर के अंडे देता है और कुछ समय बाद में यह लार्वा में बदल जाता है और यह लार्वा हमारी फसल की पत्तियों को खुरच करके खाते हैं और छेद कर देते हैं। जैसे जैसे ये इस लार्वा की संख्या आपकी फसल में बढ़ती है तब यह आपके उत्पादन को और फसल की क्वालिटी को पूरी तरह कम कर देता है। अच्छी फसल और क्वालिटी लेने के लिए इस कीट का समय पर नियंत्रण करना बहुत आवश्यक होता है। अब बात करते हैं इस कीट के प्रभावी नियंत्रण के बारे में। ये जैविक और कीटनाशक दोनों तरह से आप कर सकते हैं। इस कीट के नियंत्रण के लिए हमें एक देसी जुगाड़ भी खेत में करना चाहते हैं चाहिए। इस कीट के नियंत्रण के लिए हमें एक देसी जुगाड़ भी खेत में करना चाहिए। हमें प्रति 20 फीट की दूरी पर एक टी आकार की लकड़ी हमारे खेत के अंदर ज़मीन में गाड़ देनी चाहिए, जिससे पक्षी इन पर आसानी से बैठ जाए और मोटी और बड़ी लटों को वह फसल में घूमते हुए खेत खाते रहेंगे और फसल में कुछ मात्रा में कीटों का नियंत्रण होगा। अब हम रासायनिक कीट नियंत्रण की बात करें तो हमें कीट के नियंत्रण के लिए क्लोरोटोनिलीपोले अट्ठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत ई की बीस ग्राम की दवा की मात्रा, क्लोरोपाइरीफॉस बीस प्रतिशत ई की दवा की अस्सी एम एल दवा की मात्रा 200 लीटर पानी में मिला करके खेत में स्प्रे करें। यह बहुत ही अच्छा लाभ इस कीट के नियंत्रण में देती है। आप कभी भी कीटनाशक दवा की एक ही कंपनी की काम में ना लें, आप इसको बदल बदल कर प्रयोग करें, जिससे यह बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। इस दवा के अलावा आप इंडोक्साकार्ब 200 एम एल दवा की मात्रा प्रति एकड़ में उपयोग कर सकते हैं। यह कीटनाशक भी आपको आसानी से मार्केट में नहीं मिलता है तो आप इसकी जगह फॉर्चूनर कीटनाशक का उपयोग कर सकते हैं। इसका टेक्निकल नाम है इमामेक्टिन बेंजोएट। यह आपको बहुत सी कंपनियों के बाज़ार में आसानी से मिल जाएंगे। इसका रिजल्ट भी आपको अपनी पत्ता गोभी की फसल पे बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। इसका आप उपयोग करके एक बार ज़रूर देखिए। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर करें और हमारे Kisan Village यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।